हेलो स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में insolvency bankruptcy code IBC 2016 को डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे हम IBC कोड के बारे में थोड़ी नॉलेज लेंगे, साथ ही उसका स्ट्रक्चर कैसा है इस कोड का, इस एक्ट का, और इनके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, इन सभी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो insolvency bankruptcy code जिसे IBC कहते हैं, 2016 में ये आया। ये जो ये जो Bankruptcy code था, बेसिकली जो बाकी बहुत सारे जो लॉ थे रिगार्डिंग insolvency और Bankruptcy, इन सबको कंसोलिडेट करके एक सिंगल विंडो रखा गया insolvency and bankruptcy code 2016 का। मतलब पहले जो insolvency और Bankruptcy से रिलेटेड जितने भी लॉ थे और जो भी बोर्ड्स थे, जो चीज़ें इनको हैंडल कर रही थी सीएलबी वगैरह, उन सबको जगह पे आ, क्या लाया गया, insolvency bankruptcy code 2016। So basically इस कोड को लाने के बारे में जो रिकमेंडेशन आई थी वो आई थी Bankruptcy लॉ रिफॉर्म्स कमेटी के थ्रू, जिसे बोलते हैं BLFC committee. उन्होंने IBC की इस्टेब्लिशमेंट के बारे में बात करी थी और वहीं से IBC insolvency and bankruptcy code 2016 twentieth May 2016 को इनैक्ट हुआ। मतलब ऑर्डिनेंस के थ्रू IBC जो है, पहले जो IBC आया वो ऑर्डिनेंस के थ्रू आया, तो ऑर्डिनेंस के थ्रू IBC को लाइमलाइट में लाया गया है, IBC को इम्पोज किया गया कंट्री में, राइट। और ये IBC जो है all over the country applicable including Jammu and Kashmir. So बाद में जब ऑर्डिनेंस आया, ऑर्डिनेंस के बाद जाके ये एक्ट बना जिसे बोलते हैं insolvency bankruptcy code amendment act 2018। तो 2018 में ये जो एक्ट बना और ये अमेंड जो बिल था उसमें कई अमेंडमेंट के बाद बनते हैं। तो अभी भी 2019 में भी अमेंडमेंट हुए हैं, तो मतलब अलग अलग टाइम पे अमेंडमेंट्स बिल आते रहते हैं। तो ये जो आपका है ये एक्ट 2018 में हुआ है जो इनैक्ट किया गया। अब हम ये समझते हैं कि ठीक है, ये कोड बनाया गया, इस तरह से ये इनैक्ट हुआ, ये कम ये कमेटी थी जिसने इनको रिकमेंड किया, और ये भी समझ में आ गया कि insolvency और Bankruptcy से पहले जितने भी विंडोज़ थे उन सबको क्लोज करके एक अकेला ये कोड रखा गया कि जिससे सारी चीज़ें इसी के थ्रू रेगुलेट हों कंट्री में। लेकिन एक्चुअली ये insolvency या Bankruptcy ये टर्म क्या है, ये किस चीज़ के रिगार्डिंग है? तो देखिए, जो कंपनीज़ हमारी होती हैं, तो कंपनीज़ में या इंडिविजुअल पर्सन ये क्या होते हैं, इंसॉल्वेंट होते हैं या बैंकरप्ट होते हैं। तो ये फेजेज़ हैं, है ना। तो जैसे insolvency की अगर हम बात करते हैं तो insolvency क्या होता है, insolvency एक ऐसा टाइम पीरियड है, एक ऐसा स्टेट है जहाँ पे जो पर्टिकुलर पर्सन या पर्टिकुलर कंपनी है वो क्या है, वो अपने डेब्ट्स को पे करने में इनसफिशिएंट है। मतलब उसके पास जो कैश फ्लो है, उसके पास जो कैश है, जो उसके पास फंड अवेलेबल है, उससे वो अपने डेब्ट्स का पेमेंट नहीं कर पा रही है। तो जब वो अपने डेब्ट्स को पे नहीं कर पाती है तो हम उसको क्या बोलते हैं कि वो पर्सन कैसा है, वो इंसॉल्वेंट है, राइट। वहीं पर जब हम बात Bankruptcy की करते हैं ना, तो Bankruptcy क्या हो जाता है, एक लीगल डिक्लेरेशन हो जाता है। मतलब लीगली डिक्लेयर कर दिया जाता है कि पर्टिकुलर जो पर्सन या पर्टिकुलर जो इंडिविजुअल है या कॉर्पोरेट है, वो क्या है कि वो कैपेबल नहीं है कि वो अपने डेब्ट्स को रीपे कर पाए। अब यहाँ पे भी पर्सन की डेफिनेशन वही दी गई है जो इनकम टैक्स एक्ट के अंदर दी गई थी कि पर्सन मतलब कौन-कौन से लोग होते हैं।
तो सिंपली उन्होंने कहा कि इंसॉल्वेंट और बैंक्रप्सी के बीच में डिफरेंस समझना ज़रूरी है। Insolvency मतलब एक स्टेट हो गया कि अब आप अपने डेप्ट को पे करने के लिए कैपेबल नहीं है, लेकिन यही जो स्टेट जब डिक्लेयर कर दिया जाता है ऑफिशियली, लीगली डिक्लेयर कर दिया जाएगा कि हाँ भाई आप अपने डेप्ट को रीपे करने में कैपेबल नहीं है, तब हम उसको बैंक्रप्सी कहते हैं। और एक और टर्म आता है दैट इज़ योर लिक्विडेशन, है ना। तो लिक्विडेशन क्या होता है कि जब आप बैंकरप्ट हो जाते हैं तो क्लोज कर देना, सारी चीज़ों को बंद कर देना, कंपनी को वाइंड अप कर देना, वो प्रोसेस क्या होता है, लिक्विडेशन का होता है। मतलब यहाँ पे ख़त्म कर दी जाती है चीज़ें, लिक्विडेट कर दी जाती हैं। तो इसका मतलब insolvency and bankruptcy का सेंस ये नहीं निकला कि आपका हर चीज़ लिक्विडेट हो गया। यहाँ पे ये चीज़ें हैं कि अगर सही टाइम पे रिवाइवल कर दिया जाए, वापस से जो भी चीज़ें रिहेबिलिटेशन प्रोग्राम्स जैसे हम कहते हैं ना, तो रिवाइवल स्टेज पे इनको अगर लाया जाए तो लिक्विडेट होने की सिचुएशन नहीं आ सकती है। तो इंसॉल्वेंट और बैंक्रप्सी से बाहर आया जाता है, उसी को कहते हैं रिवाइवल प्रोसेस, कि मतलब अगर कोई इंसॉल्वेंट हो गया या बैंकरप्ट हो गया तो कैसे उसको रिवाइव किया जाए, तो ये सारे प्रोसेस भी होते हैं। तब अगर रिवाइवल नहीं होता तब जाके कोई चीज़ लिक्विडेट होती है। Is it clear? So insolvency और बैंक्रप्सी स्टार्ट कब होती है, ये मतलब बैंक्रप्सी का जो प्रोसेस है वो स्टार्ट कब होगा? भाई इंसॉल्वेंट हो गया कोई पर्सन तो बैंक्रप्सी डिक्लेरेशन कब होती है? तो ये तभी होती है कि जब वो कंपनी का या उस जो भी लोग हैं जो जब पे नहीं कर पा रहे उनका डेटर या क्रेडिटर पिटीशन दायर कर देता है, मतलब केस कर देता है या इन्फॉर्म करता है कोर्ट को कि ये पर्टिकुलर इंडिविजुअल या पर्टिकुलर पर्सन क्या हो गया, बैंकरप्ट हो गया, वो अपने डेप्ट को रिपे नहीं कर पा रहा है। तो डेटर या क्रेडिटर की पिटीशन जब फाइल होती है तब बैंक्रप्सी का प्रोसेस स्टार्ट होता है। सो, ये insolvency और bankruptcy जो पूरा कोड है ना, इसको एडमिनिस्टर करने के लिए IBBI establish की गई, जिसको बोलते हैं insolvency and bankruptcy board of india. ये पूरी तरीके से एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी है किसकी, Bankruptcy code की। तो जितने भी बैंक्रप्सी है, कॉर्पोरेट पर्सन है जो फर्म के हैं या इंडिविजुअल हो, जितने भी कॉर्पोरेट पर्सन हैं, उनकी बैंक्रप्सी या उनकी insolvency से रिलेटेड चीज़ों को एडमिनिस्टर करने के लिए ये बोर्ड इस्टेब्लिश की गई, जिसको बोलते हैं insolvency bankruptcy board of india. तो ये ध्यान रखिएगा कि ये कोड है और कोड में जो चीज़ें कही गई हैं उसको पूरी तरीके से इम्पोज करने के लिए, एप्लीकेबल करने के लिए जो बोर्ड बनाई गई वो वो कौन हो गई आपकी, IBBI हो गई। ठीक है, तो यहाँ पे ये चीज़ें क्लियर है। अब ये जो कोड था ना, इसका स्ट्रक्चरिंग कैसे किया गया, तो स्ट्रक्चर ऑफ कोड क्या था, तो ये पूरा जो कोड है वो फाइव पार्ट्स में डिवाइड किया गया, राइट। कितने पार्ट्स में, फाइव पार्ट्स में डिवाइड किया। और हर पार्ट, अगर पार्ट को हम करें तो टोटल जो पार्ट है वो कंप्राइजिंग ऑफ ट्वेंटी फाइव सेक्शंस, मतलब two fifty five sections, total two fifty five sections हैं। कितने पार्ट्स में ये पूरा कोड डिवाइडेड है फाइव पार्ट्स में है, जिसमें ट्वेल्व शेड्यूल्स दिए गए हैं और हर पार्ट जो है वो अलग-अलग एस्पेक्ट्स को डिस्कस करता है insolvency रेजोल्यूशन प्रोसेस के। तो जब कोई इंसॉल्वेंट हो जाता है तो उसको कैसे रिजॉल्व किया जाए उसका अलग-अलग प्रोसेस है। मतलब अगर कॉर्पोरेट है, फर्म है, इंडिविजुअल है, मतलब अलग-अलग के लिए अलग-अलग रिवाइवल प्लान दिए गए हैं, अलग-अलग रिवाइवल प्रोसेस दिए गए हैं। तो हर एक पार्ट जो है अलग-अलग एस्पेक्ट्स को डील करता है रेजोल्यूशन प्रोसेस से रिलेटेड। सो, अगर हम ये बात करते हैं कि इन सब में क्या-क्या इंक्लूड है, किस तरह का क्या-क्या प्रोविजंस इंक्लूड किए गए हैं इस पूरे कोड में, तो provision relating to corporate insolvency resolution process, मतलब कॉर्पोरेट जो इंसॉल्वेंट होगा उसको कैसे रिजॉल्व कराया जाए, उसका क्या प्रोसेस होगा। मतलब आप ये समझिए कि अगर insolvency या बैंकरप्ट हो गया तो ये जो कोर्ट्स है वो पूरी कोशिश करते हैं कि उनको रिवाइवल स्टेज में लाया जाए, मतलब उनको लिक्विडेट करने की कंडीशन नहीं होती है, कोशिश की जाती है कि उनको वापस से वहाँ से ओवरकम कराया जाए इस पूरे कोड में। तो यहाँ पे प्रोविज़न बनाए गए हैं कि कॉर्पोरेट को कैसे insolvency रेजोल्यूशन प्रोसेस उस पर अडॉप्ट किया जाए। प्रोविज़न है कि अगर ऐसी कंडीशन नहीं कि रिवाइवल हो पाए तो उनका लिक्विडेशन कैसे होगा, तो provision relating to liquidation process of corporates, provision relating to fast track corporate insolvency resolution process of small corporate person, जो छोटे स्मॉल कॉर्पोरेट पर्सनस हैं उनको कैसे, मतलब fast track in the sense बहुत कम टाइम पीरियड में जल्दी ही उनको कैसे insolvency रेजोल्यूशन प्रोसेस में इंक्लूड किया जाए और उनको वहाँ से रिजॉल्व कराया जाए, है ना। Provision relating to voluntary liquidation, तो वॉलेंट्री लिक्विडेशन के रिगार्डिंग जो जो प्रोविज़न है वो यहाँ पे हैं। वाइंडिंग अप ऑफ कंपनीज के रिगार्डिंग प्रोविजंस यहाँ पे हैं, और इंडिविजुअल या फर्म अगर बैंकरप्ट होती है तो वो क्या कंडीशंस होगी, वो सारे प्रोविजंस यहाँ पे आपको इस कोड में मिल जाएंगे। अब हम बात करते हैं कि ये कोड किन पे लागू नहीं होगा, मतलब insolvency bankruptcy code के जितने भी रूल्स एंड रेगुलेशन हैं वो किन को कवर नहीं करता है। तो एक तो हो गई बैंक, बैंक पे ये कोड एप्लीकेबल नहीं है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस पे एप्लीकेबल नहीं है, इंश्योरेंस कंपनीज पे एप्लीकेबल नहीं है, एसेट्स रिकंस्ट्रक्शन कंपनीज पे एप्लीकेबल नहीं है, म्यूचुअल फंड्स पे नहीं है, और वो सारे जो कलेक्टिव इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट स्कीम्स होते हैं लाइक पेंशन फंड वगैरह, उन पे भी ये कोड एप्लीकेबल नहीं है। Insolvency bankruptcy का कोड इनको कवर नहीं करता है, राइट। अब हम बात करते हैं कि IBC का ऑब्जेक्टिव क्या है। तो ऑब्जेक्टिव ऑफ IBC क्या है? To consolidate and amend all existing insolvency laws in India. तो IBC को लाने का मेन ऑब्जेक्टिव ये था कि जितने अदर insolvency से रिलेटेड लॉज इंडिया में हैं उन सारे एग्जिस्टिंग लॉज को कंसोलिडेट करके आ, क्या बनाया जाए, इस कोड को लाया जाए। मतलब इस कोड में सारे लॉ को कंसोलिडेट करें, सबको मिला के ये किया जाए। और ये ध्यान रखिएगा कि जो IBC से रिलेटेड एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी है ना, वो आपकी एनसीएलटी है। मतलब पहले ये चीज़ें नेशनल कंपनी लॉ बोर्ड जो होती वो देखती थी, अभी IBC रिलेटेड मैटर भी कौन देखता है आपका एनसीएलटी ही डील करती है, एनसीएलटी और एनसीएलएटी ही डील करती हैं, राइट। और जिसके बारे में हमने ऑलरेडी एनसीएलटी एनसीएलएटी के बारे में डिस्कस कर रखा है। तो सारे एग्जिस्टिंग लॉ को कंसोलिडेट करना और फिर ये इसमें सारी रूल्स एंड प्रोविजनिंग को लाना, ये इनका मेन ऑब्जेक्टिव था। दूसरा था simplify and expedite the insolvency and bankruptcy proceeding in India. तो इंडिया में जो insolvency और bankruptcy की जो पूरी प्रोसीडिंग है, जो पूरा प्रोसीजर है, जिसके रिगार्डिंग रूल्स एंड रेगुलेशन है, उसको सिंप्लीफाई करना और आराम से वो सारी चीज़ें इम्पोज होके कंप्लीट हो जाए, वो इनका ऑब्जेक्टिव था, इस, इस कोड का ऑब्जेक्टिव था। To protect the interest of creditor including stakeholder in the company. तो क्रेडिटर्स, क्योंकि insolvency या bankruptcy आया कब कि जब जो भी डेप्ट था उसको रिपे नहीं किया गया है ना, उसको पे ऑफ करने में कंपनी या वो पर्सन एलिजिबल नहीं है। तो ऐसे सिचुएशन में जो क्रेडिटर है वो ज़्यादा रिस्की पोजीशन में होता है, क्योंकि उसी का तो डेप्ट है जो उसको मिल नहीं रहा है, है ना। भाई पर्सन की लाइबिलिटी थी कि क्रेडिटर का रिपे करे और क्रेडिटर को पेमेंट मिल नहीं रही है। तो बेसिकली ये कोड उनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए कि उनको प्रॉब्लम ना आने पाए, जब रिवाइवल हो रहा है या उनको रिजॉल्व किया जा रहा है या फिर उनको लिक्विडेट किया जा रहा है, तो इनकी सारी पेमेंट्स क्लियर हो जाए, इनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए ये IBC कोड को स्टैब्लिश किया गया। तो ये भी इनका ऑब्जेक्टिव है। साथ ही साथ कंपनी के स्टेक होल्डर्स का भी, मतलब कंपनी में जिन जिन लोगों का भी इंटरेस्ट है, है ना, वो डेटर है, क्रेडिटर है, कस्टमर है, शेयर होल्डर्स हैं, जो लोग भी कंपनी से इंक्लूडेड, कंपनी से इन्वॉल्व है, कंपनी से रिलेटेड, उनके एम्प्लॉयज़, जो कुछ भी, उन सबके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने का काम किसका है, IBC का होता है। To improve handling of conflict between creditor and debtors, जिसको पेमेंट करनी है और जिसको पेमेंट लेनी है, दोनों के बीच में ये जो कॉन्फ्लिक्ट होना, उस कॉन्फ्लिक्ट को हैंडल करने का काम भी IBC का होता है। मतलब बेसिकली इनका ये भी ऑब्जेक्ट है कि वो कॉन्फ्लिक्ट कि हमारा डेप्ट नहीं पे हो पा रहा है और अगर इसको रिजॉल्व करना और किसी निगोशिएट करने के पोजीशन में लाना है, तो एक ऐसी निगोशिएट करने के पोजीशन में लाया जाए कि जहाँ पे दोनों पार्टीज़ एग्री करती हों। तो IBC दोनों को निगोशिएट भी कराती है और दोनों को, दोनों के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट है उसको रिजॉल्व करने में हेल्प करती है। To revive the company in a time bound manner, तो कंपनी को रिवाइवल फेज पे ले आना और टाइमली इस चीज़ को ले आना, मतलब अगर थोड़ा सा भी लेट होता है और कंपनी आपकी बैंकरप्ट हो चुकी है, इंसॉल्वेंट हो चुकी है, तो लिक्विडेट होने में ज़्यादा टाइम पीरियड नहीं लगता है। तो रिवाइवल जल्दी करना और सही तरीके से करना भी IBC का ऑब्जेक्टिव है। To get necessary relief to the creditors and consequently increase the credit supply in the economy. So IBC के एस्टैब्लिशमेंट से, IBC की वजह से क्रेडिटर क्या करते हैं, सेफ फील करते हैं, क्योंकि क्रेडिटर को रिलीफ देना, क्रेडिटर को पे ऑफ कराना इनका मेन ऑब्जेक्टिव बन जाता है। तो ऐसे सिचुएशंस में जब क्रेडिटर को ये लगेगा कि वो हमेशा सेफ जोन में है, उनका वो जो पे कर रहे हैं, वो जो उधार किसी को दे रहे, क्रेडिट सप्लाई जो कर रहे हैं, उससे उनको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आई, कल को ये पे नहीं भी कर पाएंगे, तो इस केस में IBC की ऐसी प्रोसीडिंग्स है कि उनका पेमेंट क्लियर हो पाएगा, मतलब वो उनके साथ इनजस्टिस नहीं होगा। तो ऐसे सिनेरियो में इकॉनमी में जो क्रेडिट की सप्लाई है ना, वो इंक्रीज हो जाती है, क्योंकि क्रेडिटर सेफ फील करेंगे तो वो उधार देंगे, तो क्रेडिट की सप्लाई इंक्रीज होती है due to IBC. To work out a new and timely recovery procedure to be adopted by the bank, banks, financial institutions और इंडिविजुअल्स। तो जो बैंक या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन या इंडिविजुअल जो प्रोसीजर्स अडॉप्ट करती हैं bankruptcy या insolvency के केस में, उससे ज़्यादा इम्प्रूव और उससे ज़्यादा एडिक्वेट तरीके से इस सारी प्रॉब्लम को सॉल्व करना IBC का ऑब्जेक्टिव रहा है।
इसके अलावा IBC सारे काम को सही से कर पाए और सब चीज़ें सही से हों, इसके लिए insolvency bankruptcy board of india को सेटअप भी कर किया। और ये भी इनके ही ऑब्जेक्टिव में था कि हमारे वर्क को जो भी प्रोसीडिंग्स है, जो भी प्रोसीजर है, वो सही तरीके से हो, उसको एडमिनिस्टर करने के लिए एक सेपरेट बॉडी होनी चाहिए जो प्रॉपरली वर्किंग को देखे। तो ये भी IBC के ऑब्जेक्टिव्स में आता है। इसके अलावा जो कॉर्पोरेट पर्सनस हैं इनके एसेट्स की वैल्यू को मैक्सिमाइज़ करना भी IBC का, क्योंकि बंद होना तो जब नहीं कुछ हो रहा है तो बंद हो जाना एक बात होती है, पर रिवाइवल लगा के वापस से उनके एसेट्स को क्रिएट कर पाना ये थोड़ा सा टफ टास्क हो जाता है। तो IBC उनके रिवाइवल प्रोसेस में भी काफ़ी हेल्प करती है। तो it's all about insolvency bankruptcy code 2016। I hope आपको क्लियर हुआ होगा। Wish you all the best. Thank you so much.